हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे google meet में अपना account कैसे बनाते हैं। ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, पहले इसका पेड वर्जन था लेकिन अभी बिल्कुल फ्री है। तो आप इजीली स्टेप बाय स्टेप हम बता रहे हैं वैसे आप करिएगा, आपका account बन जाएगा। तो सबसे पहले हमको प्ले स्टोर में आना है, यहाँ पे सर्च करना है google meet। जैसे सर्च करेंगे देख सकते हैं हमको ये ऐप जो है आ गया है सबसे ऊपर। अब इसको सिंपली यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करना है। यहाँ पे ग्यारह एम बी का ये ऐप है, वो कुछ ही देरों में आपको डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हैं ये डाउनलोड हो रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमारा google meet app install हो चुका सक्सेसफुली। सिंपली यहाँ पे ओपन पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमको कुछ परमिशन मांगेंगे जिसको हमको अलाउ करना होगा। अलाउ कर देंगे इसको रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के लिए। उसके बाद से हमारा जो भी गूगल जीमेल account है उसमें से किसी एक से जिससे आपको आईडी बनाना है वो सेलेक्ट करना हो। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो google meet account है वो यहाँ पे साइन अप हो चुका है। बहुत ही इजी है दोस्तों यहाँ पे साइन अप करना। जिस account से हमने साइन अप किया होगा वो आपको यहाँ पे ऊपर शो करेगा, तो आप आसानी से देख सकते हैं। यहाँ पे फ्रंट पे दो ऑप्शन दिखता है। यहाँ पे जो रेड हो गया है वीडियो कॉलिंग, यदि आप ऑन करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। और सेकेंड वाला यहाँ पे माइक का ऑप्शन है, यहाँ से आप म्यूट कर सकते हैं। यहाँ पे हमको तीसरा ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों। इस कॉर्नर में आप देख सकते हैं, यहाँ से आप इसको स्पीकर पे कर सकते हैं और म्यूट करना है तो ऑडियो को ऑफ यहाँ से भी कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद से आपको यहाँ पे नीचे दो ऑप्शन दिखते हैं। न्यू मीटिंग, यदि आप खुद मीटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे न्यू मीटिंग पे क्लिक करेंगे। क्लिक जैसे करेंगे यहाँ पे हमको शेयरेबल लिंक मिल जाएगा, जिसको आप अपने फ्रेंड के साथ या यदि आप फैकल्टी हैं तो अपने स्टूडेंट के साथ यहाँ से डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं उनको ग्रुप में या व्हाट्सएप पे, जहाँ भी करना है। इस तरह आप उनसे जुड़ सकते हैं। जब और फिर से यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे जो बटन है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वही जो शेयर वाला लिंक है आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगा। बीच वाले ऑप्शन की बात करें तो ये है मैसेजिंग का, जहाँ से हम सिंपली किसी को भी यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी टाइप करेंगे तो जितने लोग अगर ज्वाइन हुए होंगे सबके पास हमारा जो मैसेज है वो चला जाएगा। दूसरा ऑप्शन आता है यहाँ पे मीटिंग कोड। यहाँ पे मीटिंग कोड पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपको मीटिंग कोड मिला होगा, आपके टीचर्स दिए होंगे, वो यहाँ पे इंटर करने के बाद यहाँ पे ज्वाइन मीटिंग पे क्लिक करेंगे तो आप सिंपली ज्वाइन हो जाएंगे। तो बस यही है दोस्तों, इसमें बहुत ही सिंपल ऐप है और जेन्युइन है। इसमें आपका सिक्योरिटी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा दोस्तों। तो आप इसको इजीली यूज कर सकते हैं। Yadi video achcha laga हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, जिससे हमको मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। उसके बाद से पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जिन्होंने सब्सक्राइब ऑलरेडी कर लिया उनको बहुत बहुत धन्यवाद।
बार हमारे चैनल।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।